नमस्कार बच्चों, आज class 11th mathematics miscellaneous chapter 3 <clears throat> का पहला क्वेश्चन है। Miscellaneous का मतलब ये होता है कि इस चैप्टर में जो भी कंसेप्ट बताया गया वो सब यहाँ अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि भाई ये प्रूफ करना है कि इसको जीरो प्रूफ कर दीजिएगा। ठीक है, अब एक तो तरीका होता है कि एंगल्स की वैल्यू रख दो। अब जरा इस एंगल की सेहत देखो, पाई बाई थर्टीन हालत ख़राब कर देगा, इतना इसी डिग्री आएगा कि हम लोग कई डिग्री से घूम जाएंगे। तो यहाँ पर दो तरीके से फार्मूले दिख रहे हैं, एक तो यहाँ पर टू कॉस ए कॉस बी दिख रहा है और यहाँ पर cos C plus cos D दिख रहा है। तो हम फिलहाल cos C plus cos D लगाने की कोशिश करते हैं। फार्मूले हम बता चुके हैं, बहुत बार अप्लाई कर चुके हैं, और जब आप Miscellaneous में पहुँच गए होंगे तो मान लेते हैं कि आपने फार्मूले पढ़े होंगे। ठीक है, तो इसको फिलहाल हम नहीं छेड़ेंगे। एल एच एस ले लिया हमने, two cos pi by thirteen into cos nine pi by thirteen, इसमें cos C plus cos D लगा दें तो क्या फॉर्मूला होता है, two cos C plus D by two. तो देखिए three pi by thirteen plus five pi by thirteen जो भी आएगा इसका हम बाई टू कर देंगे। ये है कॉस का ये वाला एंगल। देखिए कैलकुलेशन गड़बड़ नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कैलकुलेशन का फॉर्मूला मालूम हो ठीक है, लेकिन कैलकुलेशन गड़बड़ ना हो। और into cos C minus D by two, three pi by thirteen minus five pi by thirteen जो भी आएगा उसको हाफ कर देंगे। This is second angle, है ना। अब इसको कैलकुलेट किया जाए, अभी क्या मिलेगा नहीं मिलेगा हमको नहीं मालूम। तो आएगा two cos pi by thirteen into cos nine pi by thirteen plus two cos, जरा देखिए ध्यान से, ये आपका five pi plus three pi हो जाएगा एट पाई, और एट पाई बाई थर्टीन और बाई टू है तो फोर पाई बाई थर्टीन आएगा, तो four pi by thirteen into cos. अब इतनी मैथमेटिक्स एलेवेंथ क्लास वाले स्टूडेंट से माना जाता है कि इतनी मैथ वो सही करता है। Three pi minus five pi आएगा माइनस टू पाई, और माइनस टू पाई को टू से डिवाइड करोगे तो आएगा माइनस पाई बाई थर्टीन। मैंने एल एच एस ले लिया है, इक्वल टू जीरो मत लिखिएगा। देखो ये चीज़ एक जैसी दिख रही है लेकिन ये माइनस घुसा हुआ है, तो हमारे पास एक फार्मूला होता है कि कॉस माइनस थीटा को आप प्लस कॉस थीटा लिख सकते हैं, यानी ये माइनस यहाँ से हटाया जा सकता है। तो अगले स्टेप में आप लिखेंगे और इस माइनस को यहाँ से गायब कर देंगे, ऐसे नहीं गायब करेंगे, अगले स्टेप में इसको नहीं लिखेंगे। ठीक है, अगला स्टेप लिखेंगे, हमने उसी में काम चला लिया, लेकिन आपके पास ऑप्शन नहीं है कि आप इरेजर से इरेज कर दें। ठीक है, अब यहाँ पे two cos pi by thirteen common हो गया, ले लीजिए common, two cos pi by thirteen common, अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा cos nine pi by thirteen plus cos four pi by thirteen. देखिए हमको कतई नहीं मालूम है कि इसको कैसे लगाना है। हमने एक आइडिया लगाया कि cos C plus cos D लगाएं तो शायद कुछ मिल जाए, हमको कुछ मिल गया। हो सकता है हमको two cos A cos B यहाँ लगाना होता, two cos A cos B क्या होता है, cos A plus B plus cos A minus B, वहाँ से कुछ मिल जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको cos C plus cos D, फिर लगा दिया जाए, लगा दीजिए, क्योंकि अभी वैल्यू तो कहीं को दिख नहीं रही है, और जीरो तभी आएगा या तो मल्टीप्लाई में पूरा का पूरा जीरो आ जाए और या तो कोई चीज़ प्लस माइनस में कैंसिल हो जाए। देखिए इसमें जब cos C plus cos D लगाएंगे तो क्या आएगा, two cos C plus D by two, तो nine pi by thirteen plus four pi by thirteen जो भी रिजल्ट आएगा उसको बाई टू कर देंगे। क्योंकि बाई टू करने के लिए पूरी लाइन खींचे उससे बढ़िया है ब्रैकेट के बाहर वन बाई टू कर दो, और into cos nine pi by thirteen minus four pi by thirteen, और जो भी आए इसको बाई टू कर दें और ये पूरा एंगल में इसको बंद कर दें। कैसी कही, ठीक ही कही है ना। अब इसको थोड़ा कैलकुलेट किया जाए, ऊपर रब किए दे रहे हैं क्योंकि राइटिंग मेरी गंदी, इसलिए ज़्यादा प्लेस हम लेते हैं क्वेश्चन लिखने में, जिससे कि हौच पौच ना हो जाए, फिर भी हो ही जाता हौच पौच, ठीक है। देखो ध्यान से, तो ये आएगा two cos pi by thirteen. अब चूंकि देखो ये ब्रैकेट है, मल्टीप्लाई है, इसलिए ब्रैकेट को हटाया जा सकता है, इसको चाहें तो अगले स्टेप में इसको यहाँ से हटा दें क्योंकि सब कुछ मल्टीप्लाई में लिखा है। इंटू टू कॉस, देखिए ध्यान से, nine pi plus four pi हो जाएगा thirteen pi, thirteen pi by thirteen, thirteen thirteen cancel हो जाएगा, तो बचेगा cos pi by two into cos nine pi minus four pi, LCM same है ना, इसलिए हमने डायरेक्ट माइनस कर दिया। तो नौ माइनस पाँच पाँच नौ, sorry nine pi minus four pi five pi, और फाइव पाई बाई थर्टीन और टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा five pi by twenty six. अब जरा इस वैल्यू को ध्यान से देखिए, this value gives you zero और ये सब मल्टीप्लाई में है, तो टू टू जा फोर ही हो जाएगा, four cos pi by thirteen into ये जीरो हो गया और into cos five pi by twenty six, already zero हो गया। यही आपको प्रूफ करना था। Have you got it? Yes sir, yes sir. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन। ओके, <clears throat> देखिए ये है क्वेश्चन नंबर टू, ये भी जीरो प्रूफ करना है, सॉल्व नहीं करना है, जीरो प्रूफ करना है। अगर सॉल्व कहते तो हमें यहाँ पर जो अननोन वैल्यू है ना एक्स, उसकी वैल्यू निकालनी पड़ती है, क्योंकि हमसे कहा इसको जीरो प्रूफ करिए, और जीरो प्रूफ करने का हमने दो तरीके बताए, या तो मल्टीप्लाई में कहीं से जीरो आ जाए या ये कहीं प्लस माइनस आ जाए। देखिए इसके कई तरीके दिमाग में आ रहे हैं कि हम ब्रैकेट खोल दें, सबको कॉज में कन्वर्ट कर दें, शायद कुछ आ जाए।
दूसरा मेरे दिमाग में आ रहा है कि इस ब्रैकेट में sine C plus sine D लगा दें और इसमें cos C minus cos D लगा दें, फिर देखते हैं क्या आता है। तो फिलहाल हम एल एच एस ले रहे हैं, आएगा नहीं आएगा हमको नहीं मालूम। हम इसमें sine C plus sine D लगाते हैं। फार्मूला मैं नहीं लिख रहा हूँ तो फार्मूला ऑलरेडी इसके पहले बताया जा चुका है। Sine C plus sine D क्या होता है, two sine C plus D by two, यानी three x plus x by two और into cos three x minus x by two, और ये चूंकि इनटू में है तो उसके साथ इनटू में साइन एक्स लिखा रहने दो, चलेगा? जी हाँ चलेगा। तो ये हो गया पहले ब्रैकेट का ये वाला, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पूरा कॉन्सेप्ट। फिर आ गया प्लस, इसमें लगा दें cos C minus cos D, और cos C minus cos D क्या होता है, minus two sine C plus D by two into sine C minus D by two. Bracket बंद कर देते हैं, minus two sine three x plus x by two into sine three x minus x by two, और उसके साथ कॉज एक्स लिखा रहने दो। ठीक है, ये जद में आ रहा है, आ रहा है। अब देखो ध्यान से, वो कॉज एक्स लिखा है, थोड़ा गंदा लिखा है, लेकिन हमने इसलिए बोल भी दिया कि वहाँ क्या लिखा है, कॉज एक्स। देखो अब थोड़ा सा ब्रैकेट, ये पूरी ब्रैकेट में एक स्टेप है, ये पूरा एक टर्म है। इसको ब्रैकेट को खोलते हैं, बस खोलते हैं मतलब कैलकुलेट करते हैं। टू साइन, देखो three x plus x four x, और फोर एक्स बाई टू कितना हो जाएगा, two x into cos three x minus x two x by two, यानी cos x into sine x, minus minus लगा दिया two sine three x plus x four x, four x by two two x, तो साइन टू एक्स इंटू ये क्या आएगा, sine x into cos x. जरा दोनों को देखिए सेम लिखे हैं क्या, sine two x sine two x sine x sine x cos x cos x, this will cancel out, value will be zero is equal to right hand side. देखो इसके मेथड कई हैं, एक नहीं है। अगर मैं ब्रैकेट खोल देता, खोल करके इसको, इसको two sine A sine B का फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकता था, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है उस समय आपके दिमाग में कौन सा फॉर्मूला याद आ रहा। तो this is the solution of second question. Okay, देखिए ये थर्ड क्वेश्चन है, cos x plus cos y whole square plus sine x minus sine y whole square is equal to that you have to prove. हमने जैसा कि बताया कि ये वही ऑन स्पॉट ये तय होता है कि आप इसमें कौन सा मेथड दिमाग में आपके आ रहा है। देखिए एक तो हमारे पास ये आ रहा है कि भाई इसका होल स्क्वायर खोल दें। होल स्क्वायर खोलने से क्या होगा, देखिए ये आपका आ जाएगा cos square x plus cos square y plus two cos x sine x, sorry two cos x cos y, इसमें sine square x plus sine square y minus two sine x sine y, और cos square x plus sine square x one हो जाएगा, cos square y plus sine square y whole one हो जाएगा, और कुछ कैलकुलेट होकर के आ जाएगा। एक तो ये तरीका हमारे दिमाग में आ रहा है। दूसरा तरीका ये हमको दिख रहा है कि इसके ब्रैकेट में cos C plus cos D का फार्मूला दिख रहा है और इसमें two sine C minus sine D का फार्मूला दिख रहा है। तो इसमें cos C minus cos D लगा देते हैं। Cos C minus cos D क्या होता है, two cos x plus y by two और into cos x minus y, L H S ले लिया हमने बाई टू और इसका हमने कर दिया स्क्वायर। ये ध्यान रखिए, ये अब मल्टीप्लाई में आ गए, इसमें कोई प्लस साइन नहीं लगा हुआ है। और प्लस इसमें sine C minus sine D लगा दें तो आएगा two cos x plus y by two into sine x minus y by two. देखो ये ऑन स्पॉट क्वेश्चन का होता है कि मैं इस क्वेश्चन को कैसे लगाऊंगा। जैसे मैं इस क्वेश्चन को जब लगाने जा रहा था, आपके कैमरे के आगे आ ही रहा था, तो मेरे दिमाग में था कि मैं इसका होल स्क्वायर खोल दूंगा, दिमाग में ही था। लेकिन ऑन स्पॉट मुझे याद आया कि अगर मैं इसको सी डी फॉर्मूला लगाता हूँ तो कुछ मुझे दिख रहा है, इसलिए लगा दिया हमने। तो वो कोई बात नहीं, कोई मेथड आप अडॉप्ट कर सकते हैं। देखो इसका जब स्क्वायर करोगे तो इस पर भी स्क्वायर चढ़ेगा, इस पर भी चढ़ेगा, इस पर भी चढ़ेगा, तो ये क्या आ जाएगा, फोर कॉस स्क्वायर, एंगल क्या है x plus y by two into cos square x minus y by two. ये a plus b whole square ना कर देना, a square plus b square plus two a b. ये मल्टीप्लाई में लिखे है ना, और आप जानते हैं अगर मल्टीप्लाई में कोई चीज़ लिखी होती है तो जो भी पावर उस पर होती है ये पावर सब पे चढ़ जाती है, चढ़ जाती है तो जीने पे चढ़ता वैसे नहीं चढ़ जाती है, पावर रेज हो जाती है। इंग्लिश में कहा जाए तो power raised on this all this terms when they are given in multiplication, ठीक है। प्लस यहाँ भी फोर हो जाएगा, ये cos square x plus y by two हो जाएगा और into sine square x minus y by two हो जाएगा। देखो एक पूरा ये टर्म है और एक पूरा ये टर्म है और दोनों टर्म से कुछ कॉमन भी दिख रहा है। तो आप कहें भैया एक तो फोर कॉमन दिख रहा है और दूसरा cos square x plus y by two, तो यहाँ क्या बचेगा, cos square x minus y by two plus sine square x minus y by two. और आप जानते हैं कि अगर एंगल सेम होता है, cos square theta plus sine square theta is one of the identity, तो दिस विल बिकम वन, और ये तो आपके पास सही है four cos square x plus y by two, और यही आपका राइट हैंड साइड है, ठीक है। तो ये भी तरीका हो सकता है और होल स्क्वायर खोल के भी हो सकता है, ठीक है। तो this is question number three. देखिए ये फोर्थ क्वेश्चन है, cos x minus cos y whole square plus sine x minus sine y whole square is equal to this. यहाँ पर भी जो क्वेश्चन आपके सामने आने वाले थे तो मेरा दिमाग भी होल स्क्वायर वाला चल रहा था, लेकिन अभी ऑन स्पॉट मेरा दिमाग चेंज हुआ कि मैं इसमें cos c minus cos d लगा देता हूँ और इसमें sine c minus sine d लगा देता हूँ। तो एल एच एस ले लिया, cos c minus cos d क्या होता है, टू साइन माइनस तो लगेगा, minus two sine x plus y by two into sine दोनों में होता है sine x minus y by two का स्क्वायर हो गया। सही कहा मैंने, सही तो मैं कहता ही हूँ।
देखिए इस फार्मूले में कंफ्यूज मत होना, क्योंकि cos C minus cos D का formula minus two sine C plus D by two sine C minus D by two भी होता है, और कहीं कहीं यहाँ माइनस नहीं लगा होता है तो यहाँ डी माइनस सी हो जाता है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें सही हैं, आप ये फार्मूला लगाएँ या वो लगाएँ, दोनों सही हैं, ठीक है। प्लस इसमें sine C minus sine D लगा दें तो क्या आएगा, two cos x plus y by two into sine x minus y by two का स्क्वायर में एल एच एस ले रखा है, ध्यान रखिएगा। अब चूंकि ये तीनों टर्म माइन मल्टीप्लाई में है, ये भी मल्टीप्लाई में है, तो पावर सब पे रेज हो जाएगी। माइनस की पावर टू करेंगे तो प्लस में आएगा, टू स्क्वायर करेंगे तो फोर आएगा, साइन पे स्क्वायर चढ़ेगा, sine square x plus y by two into sine square x minus y by two plus, खोलेंगे इसको four cos square x plus y by two into sine square x minus y by two. Common दिख रहा है कुछ, एक तो फोर कॉमन दिख रहा है, sine square x minus y by two common दिख रहा है, ले लीजिए कॉमन, तो four sine square x plus sorry x minus y by two common ले लीजिए। यहाँ क्या बचेगा, एक तो ये स्टेप बचेगा sine square x plus y by two plus cos square x plus y by two. पहचानिए जरा इसको, अभी हम बता चुके हैं कि अगर एंगल सेम होता है तो sine square theta plus cos square theta one होता है, तो थीटा ही सेम, एंगल चूंकि सेम है तो इसकी वैल्यू इक्वल वन आ जाएगी, तो क्या बचेगा, four sine square x minus y by two into one, तो यही रिजल्ट आ जाएगा, यही आपका राइट हैंड साइड है। तो this is the question number four. समझ में आ गया होगा। ये फार्मूले आप एक बार याद जरूर कर लीजिएगा, मेरे हिसाब से याद होंगे, इसलिए हमने यहाँ अप्लाई कर दिया है और लिखा नहीं। ओके, देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, sine x plus sine three x plus sine five x plus sine seven x is equal to ये पूरी जो भी तामझाम है ये प्रूव करना है। थोड़ा दिमाग लगाइए, इसमें तो साफ साफ दिख रहा है कि sine C plus sine D लगाना है, लेकिन चार स्टेप है, तो दो दो को अरेंज करना पड़ेगा और जो रिश्तेदार हों आपस में। जैसे अगर मैं x को फाइव एक्स के साथ करता हूँ तो पाँच एक छः आएगा, लेकिन अगर x को सात के साथ करोगे तो एक x और सेवन एक्स एट एक्स आएगा और थ्री एक्स और फाइव एक्स एट एक्स आएगा। तो दो को अरेंज करने से एट एक्स एट एक्स कहीं दिख रहा है ना, तो आप इसको ऐसा करिए कि sine x plus sine seven x एक ब्रैकेट में कर दो, है ना, और plus sine three x plus sine five x एक ब्रैकेट में कर दो। क्यों किया हमने? क्योंकि वन एक्स और सेवन एक्स का सम एट एक्स आएगा और थ्री एक्स और फाइव एक्स का सम एट एक्स आएगा, तो कुछ कॉमन होने के चांसेस दिख रहे हैं। इसमें sine C plus sine D लगा दो, क्या आएगा, two sine x plus seven x by two into cos x minus seven x by two. ये तो ये का इसका हो गया, प्लस ब्रैकेट खोल दो क्योंकि मल्टीप्लाई में लिखा लिखा लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं है। तो आएगा two sine three x plus five x by two into cos three x minus five x by two. <clears throat> देखिए टू साइन से x plus seven x eight x, eight x by two क्या हो जाएगा फोर एक्स, तो टू साइन फोर एक्स आएगा into cos x minus seven x minus का सिक्स अपान टू माइनस का थ्री कॉस माइनस थ्री एक्स, ठीक है, प्लस टू साइन ये भी फोर एक्स आएगा और ये आएगा कॉस का माइनस का एक्स, भाई माइनस का टू एक्स होगा ना, तो माइनस का two x upon two, two two cancel हो जाएगा। अब देखिए एक तो आपको two sine four x common मिल रहा है, ले लीजिए two sine four x common मिल रहा है, और cos minus theta plus cos theta होता अभी हम बता चुके हैं, तो आएगा cos three x plus cos x. इसमें आप क्या देख रहे हैं, आप एक तो cos C plus cos D दिख रहा है आपको, तो इसमें cos C plus cos D लगा दीजिए उठा करके, तो आएगा two sine four x, cos C plus cos D क्या होता है two cos C plus D by two into cos C minus D by two, तो two cos three x plus x by two into cos three x minus x by two. जरा राइटिंग गंदी है फिर भी दिखेगा, इसमें फोर ही आ जाएगा, ये साइन फोर एक्स हो जाएगा। अब देखिए थ्री एक्स प्लस एक्स करोगे फोर एक्स आएगा, four x by two two बचेगा, तो कॉस टू एक्स आ जाएगा, और इसमें three minus one two, two by two cancel हो जाएगा, तो कॉस एक्स आ जाएगा, और यही आपका राइट हैंड साइड है। This is the proof of this question number five. Okay, देखिए क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है ना, sine seven x plus sine five x plus sine nine x plus sine three x cos में लिखा equal to tan six x. पहली बात दिमाग लगाइएगा, इस ब्रैकेट का मतलब ये कतई नहीं है कि इस ब्रैकेट के अंदर ही sine C plus sine D लगेगा, ठीक है, हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगेगा, और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम ब्रैकेट को खोलेंगे और जिस जिसको हम चाहेंगे कि हमारे काम की चीज़ है उनको एक साथ लिखेंगे, ठीक है। देखिए अगर सात प्लस पाँच करेंगे तो सात पाँच बारह, बारह बटे टू आएगा, भाई C plus D by two होता ना, छः आ जाएगा, और नौ तीन बारह, बारह बटे दो आएगा, छः आएगा। चूँकि सात पाँच बारह और नौ तीन बारह एक जैसा दिख रहा है इसलिए हम ब्रैकेट में सी डी लगा रहे हैं। इन्होंने ब्रैकेट लगाया इसलिए नहीं लगा रहे हैं, हमको दिख रहा है इसलिए लगा रहे हैं। तो हम एल एच एस ले लेते हैं, एल एच एस, और इसमें sine C plus sine D, sine C plus sine D, cos C plus cos D, cos C plus cos D. Sine C plus sine D क्या होता है, two sine C plus D by two into cos C minus D by two, bracket close, नहीं भी कर सकते हो क्लोज, कोई ज़रूरत नहीं है। प्लस यहाँ भी आएगा टू साइन सी यानी nine x plus three x by two into cos nine x minus three x by two. हमने कुछ नहीं किया, केवल हमने cos C plus cos sorry sine C plus sine D का न्यूमरेटर में फार्मूला लगा दिया है ना। नीचे भी दिख रहा होगा आपको कि भाई cos C plus cos D लगा दो, तो cos C plus cos D क्या आएगा, two cos seven x plus five x by two into cos seven x minus five x by two bracket बंद plus two cos nine x plus three x by two into cos nine x minus three x by two. Cos C plus cos D होता है two cos C plus D by two into cos C minus D by two. ठीक है, थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन, सात पाँच बारह बटे दो छः आएगा, तो ऊपर क्या आ जाएगा, टू साइन सिक्स एक्स आएगा इंटू कॉस सात माइनस पाँच दो, दो बटे दो एक्स, तो कॉस एक्स आएगा, प्लस ब्रैकेट खोल दीजिएगा, टू साइन सिक्स एक्स आएगा, यहाँ पर आएगा नौ माइनस तीन छः, छः बटे दो तीन, तो कॉस थ्री एक्स आएगा अपान टू कॉस सिक्स एक्स आएगा इंटू कॉस एक्स आएगा plus two cos six x आएगा इंटू कॉस थ्री एक्स आएगा। ये कॉस थ्री एक्स को कैंसिल मत कर देना, they are not given in multiplication. आपको न्यूमरेटर से कुछ कॉमन दिख रहा होगा, एक तो टू कॉमन दिख रहा है, एक साइन सिक्स एक्स कॉमन दिख रहा है, है ना। अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा cos x plus cos three x. Denominator में क्या दिख रहा है आपको, आप कहेंगे भाई टू कॉमन दिख रहा है दोनों में और कॉस सिक्स एक्स कॉमन दिख रहा है ना, तो two cos six x common ले लिया, अंदर क्या बचेगा, बचेगा cos x plus cos three x. चूंकि ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो ये पूरा मल्टीप्लाई में कैंसिल हो जाएगा, टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ क्या बचेगा, sine six x upon cos six x is the formula of tan six x. ये आपको प्रूफ करना है, this is right hand side, it is R H S. ठीक है, तो ये फार्मूले भाई आने चाहिए, सी डी फार्मूले क्या ट्रिग्नोमेट्री के सभी फार्मूले आने चाहिए। ठीक है, तो this is the solution of question number six. Okay.
देखिए क्वेश्चन ये है sine three x plus sine two x minus sine x is equal to this much you have to prove. ये प्लस माइनस में है, वहाँ सब इंटू में लिखा हुआ है, तो यानी कुछ ना कुछ कॉमन दिखेगा, कॉमन लेना है, मल्टीप्लाई में लिखना है, कुछ दिख रहा है आपको। अब देखो इसमें sine C plus sine D दिख रहा है, लेकिन देखना ही पड़ेगा कि हम अप्लाई कर सकते ही नहीं कर सकते हैं। अगर इन दोनों के बीच में करेंगे तो तीन प्लस दो पाँच बटे दो आएगा और तीन माइनस दो वन एक्स बाई टू आएगा, तो एक्स बाई टू आ भी रहा वहाँ पर, कॉस एक्स बाई टू दिख भी रहा था। या हम इसमें sine C minus sine D लगा दें, तो इसमें लगाए दे रहे हैं हम, एल एच एस ले लिया हमने, तो ये साइन थ्री एक्स है, इसमें sine C minus sine D लगा दो, क्या आएगा टू कॉस थ्री एक्स लिख दे पहले ना, sine C minus sine D क्या होता है two cos C plus D by two, यानी two cos two x plus x by two into sine two x minus x by two, है ना, ये हमने लगा दिया। अब जरा यहाँ पर देखिए, यहाँ तो cos three x by two आएगा, इन थ्री एक्स बाई साहब का क्या करें। अब जरा देखिए ध्यान से, हमने एक फार्मूला पढ़ा है, साइन टू थीटा का फार्मूला था two sine theta into cos theta. पहले समझिएगा, यानी यहाँ जो एंगल होता है ना उसका यहाँ हाफ एंगल हो जाता है, यानी अगर यहाँ पर थीटा होता तो यहाँ थीटा बाई टू हो जाता, ठीक है, और यहाँ थ्री थीटा होता, अगर अगर ये होता साइन थ्री थीटा तो ये हो जाता two sine three theta by two into cos three theta by two. समझ में आई बात नहीं आई? मतलब ये फॉर्मूला यहाँ अप्लाई किया जा सकता है, क्योंकि हमको मालूम भी है, फॉर्मूला भी यहाँ लिख रहा है। तो यहाँ पर हम साइन थ्री एक्स को क्या लिख सकते हैं, two sine three x by two into cos three x by two और प्लस ये क्या लिखा है two cos three x by two into sine x by two. आपको कुछ कॉमन दिख रहा है तो आप कहेंगे भाई टू कॉमन दिख रहा है, cos three x by two common दिख रहा है। यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा sine three x by two plus sine x by two. अब यहाँ फिर आपको sine C plus sine D का फॉर्मूला दिख रहा होगा, तो यहाँ sine C plus sine D लगा दो, two cos three x by two. Sine C plus sine D क्या होता है, टू साइन <clears throat> देखो C plus D by two, तो सी बोले तो three x by two plus D बोले तो एक्स बाई टू, जो भी एंगल आएगा उसका फिर वन बाई टू का ये पूरा एंगल हो गया। मैथमेटिकल दिक्कत ना हो इसलिए हम इसको लिख रहे हैं। और इनटू कॉस <clears throat> सी बोले तो three x by two minus D बोले तो एक्स बाई टू, जो भी एंगल आएगा इसको हाफ कर देंगे, ये पूरा एंगल हमने बंद कर दिया, सही बात कही। अब देखो जरा two cos Three x by two into, देखो ये टू आएगा, साइन आएगा, यहाँ देखिए क्या आएगा, three plus two four, sorry three plus one four, four x by two ये आएगा और बाई टू ये है तो बाई फोर हो जाएगा। <clears throat> तो ये साइन एक्स बचेगा into cos three x minus x two x by four हो जाएगा तो ये एक्स बाई टू आएगा। ये तो प्रूव करना है आपका, टू टू जा फोर हो जाएगा तो फोर, यहाँ पर साइन एक्स लिखा हुआ है into cos x by two लिखा हुआ है into cos three x by two लिखा हुआ है, आ रहा है, हम्म, वही प्रूव करना है। तो this is the value of right hand side. तो this is the solution of question number seven. समझ में आ गया होगा, ये फार्मूला सी डी लगाया गया। देखिए हमने नहीं कहा यही मेथड सही है, आप इसके बीच में सी डी लगा सकते हैं, उससे भी कॉमन हो सकता है, तो ये आगे एक बार आप लगा के चेक कर सकते हैं। ओके, <clears throat> देखिए क्वेश्चन नंबर एट्थ जो है वो एक्चुअली पहली Exercise जो इसकी है लगभग वही कॉन्सेप्ट है इसका, पहली या सेकंड Exercise शायद है। इसमें लिखा है कि एक्स थर्ड क्वाड्रेंट में है तो टेन एक्स की वैल्यू दी हुई है और कह रहा है आपसे साइन एक्स बाई टू निकालो, कॉज एक्स बाई टू निकालो, टेन एक्स बाई टू निकालो। देखो कई तरीके इसके हो सकते हैं। पहली बात इस क्वाड्रेंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो क्वाड्रेंट सिस्टम हमने पढ़ा है कि ए एस टी सी, हमने बताया था कि ए का मतलब ऑल पॉजिटिव, इस क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होते हैं, इसमें साइन और कॉसेक पॉजिटिव, इसमें टेन कॉट पॉजिटिव, इसमें कॉज और सेक पॉजिटिव। पहले आपका एंगल एक्स लाई कहाँ कर रहा है, एंगल एक्स लाई कर रहा है थर्ड क्वाड्रेंट में, मतलब 180 से लेकर के 270 के बीच में, मतलब एक्स की जो वैल्यू है वो ग्रेटर देन 180 है, यानी कि पाई, और लेस देन 3 पाई बाई टू है, पहली बात। और लेकिन आपको क्या निकालना है, आपको तो एक्स बाई टू निकालना है ना, तो जब एक्स बाई टू करोगे तो एक्स बाई टू आ जाएगा greater than pi by two और less than three pi by four. Pi by two मतलब 90 और थ्री बाई फोर मतलब वन थर्टी फाइव, यानी आपकी जो एक्स बाई टू है वो सेकेंड क्वाड्रेंट में हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर आपको साइन पॉजिटिव आएगा, कॉज निगेटिव आएगा, ठीक है, और टेन की वैल्यू ऑलरेडी निगेटिव दी हुई है। एक्स इन थर्ड, एक minute, x in second, sorry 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 उल्टा लिख गए, वही हम कहें टेन निगेटिव क्यों लिखा हुआ है, ये सेकेंड क्वाड्रेंट में है भाई, ये, ये सेकेंड क्वाड्रेंट में है। सेकेंड क्वाड्रेंट बोले तो 90 से लेकर के पाई के बीच में वैल्यू है, तो आपका जो एक्स बाई टू होगा वो पाई बाई फोर से लेकर के पाई बाई टू की वैल्यू हो जाएगी, यानी ये आपकी वैल्यू फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगी, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगी। भाई मैं कहूँ टेन निगेटिव क्यों आ रहा है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा, है ना, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो वैल्यू होगी ना वो सबके लिए पॉजिटिव होगी, यानी जो sine x by two, cos x by two, tan x by two positive होगा। अब हम निकालेंगे कहाँ से, हमारे पास कई तरीके हैं। देखिए टेन एक्स से हम tan x tan two theta का फॉर्मूला लगा करके टेन एक्स बाई टू कर सकते हैं, या एक बढ़िया तरीका है टेन एक्स की जो आइडेंटिटी होती है वो सेक के साथ होती है, ठीक है। हम जानते हैं कि one plus Tan square x is equal to होता है सेक स्क्वायर एक्स। तो इससे हम सेक एक्स का मान निकालेंगे। सेक एक्स का उल्टा कॉज एक्स होता है तो कॉज एक्स का मान निकालते हैं, और कॉज एक्स के फार्मूले में कॉज एक्स बाई टू आता है, तो हम यहाँ से सेक एक्स निकाल लेते हैं। निकालिए तो वन प्लस इसकी स्क्वायर करो तो sixteen by nine is equal to sec square x. ध्यान रखिए एक्स आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में है, अब इसको प्लस लेना माइनस लेना ये आपकी जिम्मेदारी है। देखिए ध्यान से, तो जब इसको एलसीएम लेंगे तो आएगा twenty five by nine is equal to sec square x. तो जब हम सेक एक्स की वैल्यू लिखेंगे तो अब ये plus minus five by three आएगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि हम प्लस में लें या माइनस में लें, क्योंकि हमारा जो एक्स है, एक्स की बात हो रही है, एक्स हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट में है और सेकेंड में सेक निगेटिव होता है, इसलिए यहाँ पर आप निगेटिव वैल्यू लेंगे तो सेक एक्स आ गया। अच्छा, सेक एक्स के हम क्या निकालेंगे, यहाँ से कॉज एक्स निकालेंगे, तो कॉज एक्स की वैल्यू आएगी माइनस, उल्टा कर देंगे थ्री बाई फाइव। अब कॉज एक्स मालूम हो गया तो हमारे पास एक फार्मूला होता है कॉस टू थीटा का। कॉस टू थीटा का फार्मूला बताया गया था two cos square theta minus one, और जो यहाँ पर एंगल है उसका हाफ एंगल यहाँ हो गया है, तो जब बात यहाँ थीटा की करूँगा ना तो यहाँ बाई टू हो जाएगा, ठीक है। यानी इस कॉज एक्स को हम लिख सकते हैं two cos square x by two minus one is equal to minus three by five. अब ध्यान रखिए आप एक्स बाई टू में चलना शुरू कर दिए हैं, ठीक है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा two cos square x by two is equal to minus three by five, और ये वन आके प्लस हो जाएगा, तो two cos square x by two is equal to आएगा कितना, प्लस का फाइव, यानी two by five, two two cancel हो जाएगा, तो आएगा cos square x by two is equal to one by five, तो कॉज एक्स बाई टू की वैल्यू आएगी वन बाई रूट फाइव। अब आप कहेंगे साहब ये तो अंडर रूट है, अंडर रूट प्लस माइनस होता है, आप प्लस लिखिए या माइनस लिखिए, तो सिंपल सा तरीका, आंसर देख लो, आंसर में जो लिखा हो लिख दो, ठीक रहेगा, नहीं ठीक रहेगा। <laughs> एक्स बाई टू जो है वो आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है और फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल the positive होंगे, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन चूंकि आप जानते हैं कि अंडर रूट का जो आंसर होता है, डिनोमिनेटर को हमेशा रेशनलाइज करते हैं, तो रूट फाइव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपका five by root five by five आएगा। तो ये तो आपकी कॉज एक्स बाई टू की वैल्यू आ गई रूट फाइव बाई फाइव, ठीक है, इसको निकाल लीजिए। अब कॉज एक्स का एक और फार्मूला होता है, कॉस थीटा की जगह हम एक लिख सकते हैं one minus two sine square theta by two, ये ही फार्मूला होता है। तो हम इसी कॉज एक्स का फार्मूला अप्लाई करके इसको साइन में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसको कहीं लिख लीजिएगा, कॉज एक्स बाई टू की वैल्यू जो आई है वो आई है रूट फाइव बाई फाइव। आगे इसका इस्तेमाल करेंगे ना, इसलिए हम टेन में निकालते वक्त। अब जरा देखिए ध्यान से, <clears throat> अगला पार्ट जब आप लिखेंगे इसमें तो कॉज एक्स का फिर इस्तेमाल करेंगे। देखिए एस कॉज एक्स क्या दिया हुआ है, कॉज एक्स दिया है minus three by five. Cos x को क्या लिख सकते हैं आप, one minus two sine square x by two is equal to minus three by five. अब थोड़ा देखिए मैथमेटिक्स, ये माइनस का two sine square x by two उधर शिफ्ट कर दीजिए, प्लस हो जाएगा, और इस माइनस वाले को इधर ले आओ तो आएगा one plus three by five is equal to two sine square x by two. इसको एलसीएम लो तो आएगा eight by five is equal to two sine square x by two. तो टू सब इधर लेके आओगे तो आएगा sine square x by two is equal to four by five. तो साइन एक्स बाई टू की वैल्यू आएगी टू बाई रूट फाइव। फिर वही बात, रूट फाइव से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो two root five by five. तो ये पॉजिटिव या निगेटिव, तो सिंपल सी बात है, चूंकि x by two first quadrant में होगा तो पॉजिटिव वैल्यू आएगी। तो ये आपकी sine x by two value आ गई, कितनी आ गई two root five by five. इसे नोट करें। फिर टेन के बारे में बात करते हैं, ठीक है। एक बार आंसर टैली कर लिया जाए ज़्यादा ठीक रहेगा। एट्थ क्वेश्चन, एट्थ क्वेश्चन में root five by five, two root five by five, tan निकालना है। <clears throat> एक मिनट देखिए जरा, two cos square x by two minus one, ये कॉज एक्स वैल्यू हो गई, एक मिनट, ठीक है। तो ये sine x by two value हो गई। <clears throat> अब आपको टेन एक्स बाई टू लिखा, शायद NCERT में इसका आंसर उल्टा लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, क्योंकि अगर वहाँ पर इसको सही माना जाए, साइन इसको कॉज माना जाए तो टेन गलत आएगा। आपको निकालना क्या है, टेन एक्स बाई टू। <clears throat> तो जब टेन एक्स बाई टू करोगे तो क्या हो जाएगा, sine x by two upon cos x by two. और साइन एक्स बाई टू वैल्यू क्या है, two root five by five upon root five by five, तो ये वैल्यू टू आएगी। तो this is tan x by two. NCERT में ये आंसर उल्टा लिखा हुआ है, ये पहले लिखा है, ये बाद में लिखा है, जबकि गलत है। पहले साइन की वैल्यू होगी, फिर कॉस की वैल्यू होगी, फिर टेन की वैल्यू होगी। तो this is question number eighth. Okay, देखिए कॉज एक्स की वैल्यू दी हुई है आपकी माइनस वन बाई थ्री और एक्स थर्ड क्वाड्रेंट में है। थर्ड क्वाड्रेंट का मतलब समझ लीजिए, फिर अभी इसके पहले बताया था हमने A S T C, third quadrant मतलब होता है वन एट्टी से लेकर के टू सेवेंटी तक, यानी x is greater than pi and less than two pi by three, है ना, sorry three pi by two, three pi by two, two seventy तक। लेकिन हमको चूंकि एक्स बाई टू चाहिए, तो जब इसको एक्स बाई टू जब करोगे तो आएगा greater than pi by two and less than three pi by four, यानी कि नाइन्टी से वन थर्टी फाइव, यानी ये सेकेंड क्वाड्रेंट वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, जो भी ये वैल्यू निकलेगी वो सेकेंड क्वाड्रेंट की निकलेगी, तो सेकेंड क्वाड्रेंट के हिसाब से उसका साइन लिया जाएगा। अब देखिए कॉस एक्स की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री है, तो इसमें हम कॉस एक्स बाई टू वाला फॉर्मूला लगा दो। क्या हमने बताया अभी, two cos square x by two minus one is equal to minus one by three, minus one को उधर ले जाओ तो two cos square x by two is equal to minus one by three plus one, LCM ले लो तो two cos square x by two is equal to कितना आएगा, टू बाई थ्री, टू से डिवाइड कर दो तो cos square x by two is equal one by three, तो कॉस एक्स बाई टू की वैल्यू क्या होगी, one by root three plus minus. अब ये डिसाइड करना है कि हम प्लस लें या माइनस लें, चूंकि मेरा एंगल सेकेंड क्वाड्रेंट में है और सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस निगेटिव होता है तो दिस विल बी माइनस। अब चूंकि जैसा नियम हमने बताया कि रूट जो होता है डिनोमिनेटर में नहीं होना चाहिए, अब आप कहेंगे हो जाए तो, तो कोई दिक्कत नहीं, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि होना ही नहीं चाहिए। इसको रेशनलाइज कर दो तो आएगा minus root three by three. तो this is the value of cos x by two, minus root three by three. अच्छा, एक कॉज एक्स का फार्मूला साइन के टर्म में होता है, तो जैसे यहाँ पर अगला पार्ट जब करेंगे तो cos x is equal to क्या है, माइनस वन बाई थ्री, तो कॉज एक्स को क्या लिखेंगे, one minus two sine square x by two is equal to minus one by three. अब चूंकि साइन की वैल्यू चाहिए, साइन निगेटिव है तो साइन को उधर कर दो, माइनस वन बाई थ्री को इधर ले आओ, तो one plus one by three is equal to two sine square x by two, इसको एलसीएम लोगे कितना आएगा, four by three is equal to two sine square x by two, और जब स्क्वायर रूट ले वो कितना, सॉरी टू से इधर ले आओ, टू को इधर इधर लेके आओगे तो टू से टू कट फोर कट जाएगा, तो आएगा sine square x by two is equal to two by three, और जब साइन एक्स बाई टू करोगे तो रूट लग जाएगा, तो root two by root three, plus minus यहाँ प्लस लिया जाएगा क्योंकि sine x by two second quadrant में जो है एंगल साइन पॉजिटिव देता है। अब रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो आपका रूट सिक्स बाई थ्री हो जाएगा। तो this is the value of sine x by two, ठीक है, ये रूट सिक्स बाई थ्री। अब टेन एक्स बाई टू चाहिए तो टेन एक्स बाई टू आप जानते हैं साइन अपान कॉज होता है, तो टेन एक्स बाई टू क्या हो जाएगा, sine x by two upon cos x by two. Sine x by two value क्या है, root six by three, root six by three, और कॉज एक्स बाई टू क्या है, रूट माइनस का root three by three, three three cut गया तो माइनस का रूट टू आ जाएगा, रूट सिक्स से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो this is the value of tan x by two, ठीक है। This is the solution of ninth question.
अब देखो ये साइन एक्स दिया है वन बाई फोर और एक्स सेकेंड क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट तो 90 से 180 के बीच में, यानी x is greater than pi by two and less than pi. और जब आप एक्स बाई टू करोगे तो आएगा ये pi by four less than x less than pi by two, यानी ये फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट हो जाएगा। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में आप जानते हैं सब पॉजिटिव होते हैं। अब इससे साइन एक्स से साइन एक्स बाई टू कैसे निकालें? अब आप कहेंगे साइन एक्स को ब्रेक कर दो, two sine x by two cos x by two, तो वहाँ दोनों नहीं निकल पाएंगे ना। तो देखिए एक बढ़िया तरीका, साइन एक्स को सॉल्व करिए, उसे कॉज एक्स निकालो, और कॉज एक्स के बाद सब कुछ होता है, ठीक है। तो हमारे पास ये ध्यान रखिए एक्स एक्स सेकंड क्वाड्रेंट में है, एक्स बाई टू आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। तो we know that हमारे पास एक फॉर्मूला है, we know that sine square x plus cos square x is equal to one होता है। तो साइन स्क्वायर एक्स करोगे क्या आएगा, one by sixteen plus cos square x is equal to one. तो यहाँ से जब कॉस स्क्वायर एक्स निकालोगे तो आएगा one minus one by sixteen, LCM लोगे तो कॉस स्क्वायर एक्स आएगा फिफ्टीन बाई सिक्सटीन, तो कॉस एक्स की वैल्यू आएगी रूट फिफ्टीन बाई फोर। अब प्लस माइनस क्या होगा, चूंकि एक्स आपका सेकेंड क्वाड्रेंट में है तो ये निगेटिव वैल्यू होगी, तो कॉस एक्स तो निकल आया। अब कॉस एक्स के दो फार्मूले, एक कॉस एक्स बाई टू के टर्म में, एक साइन एक्स बाई टू के टर्म में है। तो हम जानते हैं एक फार्मूला होता है two cos square x by two minus one is equal to minus का रूट फिफ्टीन बाई फोर, वन को उधर ले जाओ तो आएगा two cos square x by two is equal to minus root fifteen by four plus one, LCM ले लो तो two cos square x by two is equal to minus root fifteen plus four by four, two को नीचे ले जाओ तो आएगा cos square x by two is equal to minus root fifteen plus four by eight, cos x by two निकालो तो ये रूट के अंदर आ जाएगा, तो आएगा under root root minus root fifteen plus four by eight, plus या माइनस, ये प्लस में आएगी वैल्यू, क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो एंगल है एक्स बाई टू वो लाई कर रहा है, इसलिए एक्स बाई टू, सॉरी ये एक्स बाई टू है, इसलिए आपका पॉजिटिव आएगा, ठीक है। इसको फर्दर कैलकुलेशन कर सकते हैं, लेकिन क्या करें करके, हाँ कर सकते हैं, कैसे, देखो ध्यान से, ये एट है ना, एट को हम क्या कर सकते हैं, वन बाई टू बाहर हो जाएगा, है ना, और रूट के अंदर बचेगा टू बचेगा, और रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो टू भी बाहर आ जाएगा, तो ऊपर बचेगा आपका फोर टू जा eight minus two root fifteen, ये वैल्यू आ जाएगी, है ना। यूँ कहिए आपने टू से ऊपर नीचे यहाँ मल्टीप्लाई कर दिया, दूसरी तरीके से समझिएगा, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया सोलह, सोलह का रूट चार बाहर आ गया और रूट के अंदर जब टू को अंदर ले गए तो इसको पहले कर दिया, इसको बाद में कर दिया, तो ये वैल्यू आ गई आपकी, अगर इसको थोड़ा कैलकुलेट करें आप तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी, क्या आएगी, under root eight minus two root fifteen by four, तो ये वैल्यू आपकी आएगी। क्योंकि रूट डिनोमिनेटर नहीं चलता है इसलिए हमने ये वैल्यू ऐसे रखी, ये कॉज एक्स बाई। अब वो तो हो गया कॉज एक्स बाई टू। अब साइन के लिए क्या करें, कॉज एक्स का एक और फॉर्मूला बताया गया साइन के टर्म में, तो इसको क्या कर सकते हैं, one minus two sine square x by two is equal to minus root fifteen by four. इस माइनस को इधर ले आओ तो आएगा one plus root fifteen by four, और इसको उधर ले जाओ two sine square x by two, LCM ले लो तो four plus root fifteen by four, two को इधर ले आओ तो यहाँ एट बन जाएगा, is equal to sine square x by two, और अगले स्टेप में स्क्वायर हटा देना तो यहाँ रूट लग जाएगा। ठीक, डायरेक्ट कर रहा हूँ, ये मान के चल रहा हूँ कितना कैलकुलेशन आप कर लेंगे। एट में ऊपर नीचे टू से मल्टीप्लाई किया तो वन बाई फोर बाहर हो गया, तो आएगा under root root eight plus two root fifteen by four is equal to sine x by two. अब दोनों को डिवाइड करके टेन एक्स बाई टू अपने आप निकाल लेंगे। टेन एक्स बाई टू क्या होगा, sine x by two upon cos x by two. ध्यान से देखिएगा, जब आप डिवाइड करोगे ना तो ये फोर और ये फोर कैंसिल हो जाएगा, ये साइन की वैल्यू बचेगी अंडर रूट के अंदर eight minus two root eight plus eight plus two root fifteen upon eight minus two root fifteen. अब चूंकि जैसा कि नीचे रूट नहीं होता है तो नीचे के कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके उसको सॉल्व कर लो, you will get the answer. ठीक है, अब बोले आप सॉल्व कर दीजिए, अरे ठीक है चलो सर सॉल्व किए दे रहे हैं। इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई किया, किससे, eight plus two root fifteen से, रूट के अंदर से कर रहा हूं मैं, देखो ये पूरा रूट है, ये लिखा है eight plus two root fifteen है ना, और नीचे लिखा है eight minus two root fifteen. इसका कंजुगेट क्या होगा, eight plus two root fifteen से नीचे और eight plus two root fifteen से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, ज़रा राइटिंग गंदी है, इसको मैनेज कर लीजिएगा। अब इसको हम चूँकि अब इससे अच्छी नहीं लिख सकते, समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। अब ये रूट के अंदर देखो दो बार लिखा है ना, तो एक बार तो ये बाहर निकल आएगा, यानी eight plus two root fifteen. नीचे देखिए, नीचे आएगा रूट के अंदर आएगा, क्या आएगा, a plus b a minus b, a square minus b square. पहले एक्चुअली हम कर ये रहे हैं कि नीचे वाला इस रूट के अंदर का रूट हटा रहे हैं, तो अठहत्तर चौंसठ माइनस पंद्रह चौको साठ, तो ये चार आएगा, चार का टू आ गया, तो eight plus minus two plus two root fifteen by two और टू से डिवाइड कर दो तो आएगा फोर प्लस रूट फिफ्टीन। तो this is the value of tan x by two. एक बार आंसर मैच कर लीजिएगा, गलत तो नहीं है, आ रहा है, ठीक है। तो this is the exercise, miscellaneous exercise of chapter 3। इस प्रकार से ट्रिग्नोमेट्रिकल इक्वेशन वाला जो चैप्टर खत्म हो गया है। और एक आपको जानकारी दे दें कि इसी चैप्टर के आर डी शर्मा का पूरा सोल्यूशन आपको बहुत जल्दी अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। उसके वीडियो हम बनाने शुरू कर दिए हैं, जैसे ही अपलोड होते रहेंगे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आपको लगे कि ये चैनल आपके लाभदायक है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। नमस्कार।